नमस्कार, CNEWS BHARAT में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में बड़ी राहत मिली है। जी हां, राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को एक लाख रुपए के मुचलके पर जमानत दे दी है। ED ने जमानत के विरोध के लिए 48 घंटे का समय मांगा था, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने कहा कि एक लाख रुपए के मुचलके पर केजरीवाल तिहाड़ जेल से बाहर आ सकते हैं। वहीं जमानत मिलने की खुशी में जहां आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता केजरीवाल के स्वागत में जुट गए, लेकिन इसी बीच एक ऐसी खबर सामने आई है कि जिससे केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को झटका लग सकता है। क्या है वो खबर, आइए आपको बताते हैं विस्तार से। प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने अरविंद केजरीवाल की जमानत के आदेश को दिल्ली हाईकोर्ट में चुनौती दी है। जी हां, ED केजरीवाल की जमानत के खिलाफ हाईकोर्ट पहुंच गई है। ED ने अपनी याचिका में कहा है कि जांच के महत्वपूर्ण पड़ाव पर केजरीवाल को रिहा करने से जांच पर असर पड़ेगा, क्योंकि केजरीवाल मुख्यमंत्री जैसे अहम पद पर हैं, वो सबूतों को प्रभावित कर सकते हैं। इसी को देखते हुए दिल्ली हाई कोर्ट ने केजरीवाल की जमानत पर फिलहाल रोक लगा दी है। दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि सुनवाई पूरी होने तक जमानत पर स्टे रहेगा। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने कल यानी गुरुवार को केजरीवाल को नियमित जमानत दी थी, लेकिन आज ED केजरीवाल की जमानत के खिलाफ हाईकोर्ट पहुंच गई। प्रवर्तन निदेशालय ने केजरीवाल की जमानत को दिल्ली हाईकोर्ट में चुनौती दी। ED ने हाईकोर्ट से तुरंत सुनवाई की मांग की, जहां हाईकोर्ट ने ED की याचिका को स्वीकार कर लिया है। जाहिर है केजरीवाल इस पूरे प्रकरण में पहले आरोपी हैं जिन्हें निचली अदालत से बेल मिली है। इनको ED ने गिरफ्तार किया है, सीबीआई ने गिरफ्तार नहीं किया है। ऐसे में अब संभव है कि सीबीआई अपना दांव चले। हालांकि इस मामले के बाकी दूसरे आरोपियों को भी ED मामले में निचली अदालत से रेगुलर बेल नहीं मिली है। खबर यह भी है कि दिल्ली आबकारी नीति मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट से मिली अरविंद केजरीवाल की जमानत के फैसले को वो दिल्ली हाई कोर्ट में चुनौती देगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहिए CNEWS BHARAT के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।